हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं मिर्ची पकौड़े। तो बारिश का मौसम है तो हम बनाएँगे मिर्ची पकौड़े। तो मैंने 500 ग्राम बेसन लिया है, इसमें डाल रहे हैं हींग, थोड़ी सी डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा, साथ में डालें नमक। अब इसका गोल बनाएँगे। तो गोल मैंने बना लिया, देखिए थोड़ी थोड़ी गुठलियाँ हैं, इनको भी फोड़ लेना है। गोल को बनाते रहेंगे, देखिए ऐसा ही बन जाए। गोल हमारा रेडी है, इसको ढककर रख रहे हैं हम। तब तक करते हैं मिर्चों की तैयारी। तो मिर्च मैंने धुल ली थी, अब इनमें लगाएँगे हम कट चाकू से। देखिए बीच में से ऐसी कट करना है ताकि इसमें हम नमक भरेंगे, ताकि बेसन में हम जैसे डुबो कर सेंकें तो बेसन इसमें भर जाए तो स्वाद ख़राब नहीं हो। देखिए मैं नमक भर रहे हैं। ऐसे ही मिर्च में नमक लगा लगा करके सारी मिर्च को हम रेडी कर लेंगे और डालेंगे ऑयल। तो ऑयल देख रहे हैं हम, हमारा गर्म है कि नहीं है। अभी तो गर्म नहीं है, तब तक गर्म हो रहा है, तब तक हम देख रहे हैं घोल को। तो घोल हमारा रेडी तो रखा ही था, देखिए इतना पतला होना चाहिए। तो हम मिर्च को डुबो करके ऑयल में सेकेंगे। देखिए मिर्च हम डुबो लिए, अब मैं कढ़ाई में डालेंगे। अभी थोड़ी गरम कम है तो मैंने एक ही मिर्च डाली है, दूसरी डालेंगे अब। अब पकौड़ी हमारी डालेंगे तो थोड़ी तल रही है, अभी और डालेंगे इसमें। देखिए हम मिर्च डाल रहे हैं इसमें। अब जिस जब तक तल रही हैं तब फिर दोबारा इसको पलटेंगे, जब तक लाल नहीं हो जा रही हैं, लाल हो जाएँगी तब तब पलटेंगे इनको हम। देखिए पकौड़ी अभी सिक रही हैं, थोड़ी पहले डालनी थी वो थोड़ी लाल लाल हो चुकी हैं तो मैंने पलट दी हैं। और दो पकौड़ी और बची हैं, इसको भी हम पलट रहे हैं। जब हमारी पकौड़ी तल जाएँगी तब हम इसको थाली में निकालेंगे।
देखिए लाल हो चुकी हैं पकौड़ी। तो अब हम थाली में इनको निकाल ले रहे हैं। पूरी पकौड़ी सिक सिक चुकी हैं तो हम अब हम थाली में निकाल ले रहे हैं। तो थाली में हम निकाल चुके हैं। तब तक कर रहे हैं हम चटनी की तैयारी। तो धनिया लिए, अदरक, मिर्च और सूखे आम, नमक। अब इसको हम पीस ले रहे हैं। चटनी हमारी रेडी हो रही है। देखिए चटनी हमारी रेडी हो चुकी है। तो पकोड़े में सेक लिए थे। तो पकोड़े हमारे तैयार हैं। चटनी के साथ खाइए, हरी चटनी थे बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। और अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.